हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12th Physics Ncert में Chapter-3 चल रहा है बच्चों, जिसमें आज का टॉपिक है प्रतिरोधकता के बारे में, या इसे हम विशिष्ट प्रतिरोध के नाम से भी जानते हैं। ध्यान रखिएगा, कभी-कभी क्वेश्चन पूछ देता है कि विशिष्ट प्रतिरोध पर टिप्पणी लिखो, और लोगों को ये लगता है कि प्रतिरोधकता हमने पढ़ा था, विशिष्ट प्रतिरोध तो सर ने पढ़ाया ही नहीं, इसलिए पहले से डाउट क्लियर कर देता हूं कि भाई ये दूसरे नाम से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। इसके पहले हमने आपको बताया था प्रतिरोध के बारे में, तो आप लोगों से बस गुजारिश है कि इसके पहले हमने जो भी वीडियोस प्रोवाइड किया है वो Playlist में क्रम से मिल जाएगा, आप लोग बिल्कुल चूक ना करें, मतलब मिस ना करें, उसे जरूर देखें और विधिवत तैयारी करें। और जिन बच्चों ने अभी तक नोट्स नहीं लिया है हमसे, प्रॉपर रूप से नोट्स हम प्रोवाइड करते हैं और मात्र बच्चों चार्ज है हंड्रेड रुपीज, प्रॉपर रूप से ऑल चैप्टर नोट्स मिलते हैं। मेरा पर्सनल नंबर ये नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine, आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करें प्रतिरोधकता के बारे में, जिसे इंग्लिश में कहते हैं Resistivity. ठीक है, इसके पहले रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस आपसे बन रहा है तभी आज Resistivity बनेगा। ठीक है, क्योंकि बच्चों आप सबको पता है कि प्रतिरोध होता क्या है। प्रतिरोध होता क्या है कि किसी भी परिपथ में चालक के द्वारा डाला गया अवरोध, अवरोध मतलब रुकावट। जैसे हमने आपको बताया कि जैसे किसी भी परिपथ में क्या होता है, धारा बहती है, तो धारा जो बहती है उसका कारण क्या है, मुक्त इलेक्ट्रॉन। लेकिन जब मुक्त इलेक्ट्रॉन चलते हैं तो मान लीजिए सामने पॉजिटिव चार्ज कोई धनावेश है, तो उससे जाकर टकरा गए, थोड़ा सा टकरा गए तो नैन में टक्की होगा, थोड़ा सा रुक गए, और जब रुक गए तो उनके इलेक्ट्रॉन में थोड़ा सा अवरोध हुआ प्रवाह में, और यही अवरोध ही एक प्रकार से प्रतिरोध है। सिंपल है, मतलब चालक में धारा बहती है उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण, मुक्त इलेक्ट्रॉन यदि बहना बंद कर दे तो धारा नहीं बहेगी बच्चों। हम तो परिभाषा ऐसा देते हैं कि समय के साथ आवेश प्रवाह की दर को हम धारा कहते हैं, यही तो बोलते हैं समय के साथ कितना आवेश बहता है, लेकिन वो आवेश नहीं बहता, वहां पे इलेक्ट्रॉन बहता है, और इलेक्ट्रॉन जाकर के किसी धनावेश से टकराता है तो रुक जाता है। जैसे आप पथ में चलते हो, रास्ते में चलते हो, अचानक कहीं पे पत्थर आ गया, आपका पैर टकरा गया, तो फिर आप गिर जाओगे, फिर उठोगे, फिर चलोगे। अचानक मान लीजिए आप जा ही रहे हो पैदल, कोई सामने से कोई सुंदर व्यक्ति दिख गया, थोड़ा सा आप देखने लग गए, उधर आपका धीरे धीरे पैर चलने लग गया। गाड़ी से जा रहे हो, सामने से कोई सुंदर आपको दिख गया, तो फिर आप क्या करोगे, थोड़ा सा देख लो यार कौन है, है ना, तो आप गाड़ी थोड़ा स्लो कर लोगे। यही होता है कि इलेक्ट्रॉन चल रहा होता है, लेकिन सामने से आकर्षक धनावेश आया, टकराया, रुकावट हो गया। यही आपका रुकावट है बच्चों, समझे ना, ठीक है ना। चलिए तो आगे शुरू करें प्रतिरोधकता के बारे में। तो प्रतिरोध आपने समझा कि किसी भी चालक द्वारा विद्युत धारा के मार्ग में डाला गया अवरोध। अब ये जो अवरोध है वो किन किन कारकों पर निर्भर करता है, तो मुख्य रूप से दो चीजों पर बहुत ज्यादा डिपेंड होता है बच्चों, एक तो लंबाई पर और दूसरा अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर। जैसे एक चालक है, यहाँ पे ये चालक है और ये चालक मैं कहता हूं भाई, ये चालक है, ठीक है, इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए है और इसकी जो लंबाई है टोटल बच्चों स्मॉल एल है। तब प्रतिरोध इसके किन किन कारकों पर निर्भर करता है, तो जो प्रतिरोध होता है सीधा लंबाई के समानुपाती होता है। यदि चालक तार यदि आप बढ़ा दोगे तो उतना ही ज्यादा उसमें प्रतिरोध होगा बच्चों। और यदि क्षेत्रफल की बात करेंगे तो क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, मतलब चालक तार यदि मोटा है तो फिर प्रतिरोध उसमें कम हो जाता है। अब दोनों को जब मिलाते हैं बच्चों तो एल अपान ए हो जाता है। और यहां पर ध्यान रखना, जब आपका समानुपाती हटता है तो एक नियतांक लग जाता है, ये रो आपका नियतांक है और ये जो नियतांक है इसे हम प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इसी से आपका रो का फार्मूला निकल कर आ जाता है। पक्षांतर करेंगे बच्चों, पक्षांतर करेंगे तो ये हो जाएगा आपका आर ए, क्या हो जाएगा आर ए और अपान एल। ये भाई आपका आ गया, ठीक है, ये आपका आ गया विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता। अब ये तो फार्मूला निकला है, अभी परिभाषा नहीं निकला है बच्चों, फार्मूला निकला है। एक बार फिर से रिवाइज कर लें, कोई दिक्कत नहीं होगा, आसानी से करते हैं। देखो मैंने ये कहा कि किसी चालक तार का जो प्रतिरोध होता है बच्चों, सिंपल है, लंबाई के समानुपाती होता है। जितना ज्यादा लंबा चालक तार होगा प्रतिरोध उतना ज्यादा, क्योंकि जितनी ज्यादा मुक्त इलेक्ट्रॉन टकराएंगे उतना अवरोध उत्पन्न होगा। तो चालक तार की लंबाई के समानुपाती होता है और क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जब दोनों को मिलाते हैं तो आर समानुपाती एल अपान ए हो जाता है। समानुपाती हटाते हैं बच्चों तो एक नियतांक लग जाता है, रो एक नियतांक है, ठीक है, जिसे हम विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता कहते हैं। और यहीं से आपका रो बराबर हो जाता है फार्मूला, इसको पक्षांतर करेंगे तो आर ए अपान एल हो जाता है। कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है, इतना क्लियर। तो किसी चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई के अनुप्रस्थ परिच्छेद के क्षेत्रफल, चालक के पदार्थ की प्रकृति एवं ताप पर निर्भर करता है। यानी किसी चालक तार का प्रतिरोध, प्रतिरोध मतलब अवरोध, किन किन चीजों पर निर्भर करता है? लंबाई पर निर्भर करता है, अनुप्रस्थ परिच्छेद के क्षेत्रफल पर, चालक पदार्थ की प्रकृति पर, ताप पर निर्भर करता है, जो कि मैंने प्रतिरोध में बहुत बारीकी से समझाया था, बहुत बारीकी से समझाया था। तो प्लीज आप लोगों से गुजारिश है बच्चों कि उसे जरूर देखा करें, ठीक है। यदि चालक तार की लंबाई एल है तो उसके समानुपाती और क्षेत्रफल ए है तो उसकी व्युत्क्रमानुपाती होता है बच्चों। दोनों को मिलाते हैं तो आर समानुपाती एल अपान ए और समानुपाती हटाते हैं तो रो एक नियतांक लग जाता है, जिसे चालक का प्रतिरोधकता कहते हैं या विशिष्ट प्रतिरोध कहा जाता है। क्या बोला जाता है बच्चों? या विशिष्ट प्रतिरोध कहा जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अभी आप सोचे होंगे परिभाषा निकल कर आया, नहीं, अब परिभाषा यहां पे निकलेगा।
अब वहां पे विलयन था, है ना, केमिस्ट्री में, तो वहां पे बोला था एक घन सेंटीमीटर आयतन में जो प्रतिरोध होगा वो उसकी विशिष्ट प्रतिरोध कहला जाती है। एक घन सेंटीमीटर आयतन में, एक घन सेंटीमीटर आयतन में जो प्रतिरोध होता है वो उसका विशिष्ट प्रतिरोध हो जाता है, लेकिन यहां पे नहीं होगा। देखिएगा रो इक्वल हो गया आपका आर ए अपान एल, ठीक है। अब यदि बच्चों ये जो चालक तार है इसकी जो लंबाई है, लंबाई है वो मान के चलता हूं कि इकाई हो और अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी इकाई हो, तब जब हम यहां पर ए का मान भी एक रखेंगे, एल का मान भी एक रखेंगे, तो आर बराबर रो हो जाएगा, या हम कह सकते हैं रो बराबर आर हो जाएगा, है ना। मतलब देखो जरा, यदि किसी चालक तार की लंबाई इकाई हो, यानी एकांक लंबाई, और उस चालक तार का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल एक हो, मतलब एकांक अनुप्रस्थ परिच्छेद वाला चालक तार हो, तब इसका जो भी प्रतिरोध होगा, जो भी आर का मान होगा, जो भी प्रतिरोध होगा, वो उसका विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता कहलाएगा। कितना सिंपल है, थोड़ा समझना। मैंने ये कहा बच्चों कि ये चालक तार है, इसकी लंबाई इकाई है। क्या बोला? इकाई है, यानी इस चालक तार की लंबाई इकाई है और इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी इकाई है। यानी किसी पदार्थ के एकांक लंबाई, एल का मान एक रखा ना, तो किसी पदार्थ के एकांक लंबाई और एकांक अनुप्रस्थ परिच्छेद वाले चालक के प्रतिरोध को, देखो जरा, चालक तार की एकांक लंबाई और एकांक अनुप्रस्थ परिच्छेद, एकांक लंबाई, ये चालक तार की लंबाई क्या है? एकांक, एकांक लंबाई और एकांक अनुप्रस्थ परिच्छेद वाले चालक के प्रतिरोध को, चालक के प्रतिरोध को, ये प्रतिरोध है बच्चों, चालक के प्रतिरोध को, चालक के प्रतिरोध को उस पदार्थ का प्रतिरोधकता कहते हैं, रो बोलते हैं। अब तो क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं बच्चों यहां तक कंप्लीट, कि यदि किसी चालक तार की लंबाई इकाई हो, है ना, और क्षेत्रफल भी इकाई हो, अर्थात एकांक लंबाई तथा एकांक अनुप्रस्थ परिच्छेद वाला चालक है, तब उसका जो प्रतिरोध होगा वो उसका प्रतिरोधकता कहलाएगा। ठीक है बच्चों, देखो जरा, यदि एल का मान एक हो, ठीक है, और ए का मान एक हो, तो रो इक्वल are हो जाता है। इस प्रकार किसी पदार्थ के एकांक लंबाई और एकांक अनुप्रस्थ परिच्छेद वाले चालक के प्रतिरोध को उस पदार्थ का प्रतिरोधकता कहते हैं। ये आपका परिभाषा हो गया, जिसका फार्मूला यही है। यदि प्रतिरोधकता आ गया विशिष्ट प्रतिरोध का व्यंजक, तो इतना ही करना है। स्क्रीनशॉट लेना, अभी काम खत्म नहीं हुआ है क्योंकि भाई अभी पूरा मात्रक, विमीय सूत्र सब कुछ बचा हुआ है, तो उस पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल इसका स्क्रीनशॉट ले लो। बाकी नोट्स के लिए स्टार्टिंग में ही मैं अपना पर्सनल नंबर इसीलिए दे दिया हूं ताकि किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम ना हो सके और नोट्स यदि उसको लेना है तो आसानी से ले सके।
चलिए मात्रक पे चलते हैं बच्चों, इसका मात्रक निकालते हैं, इसके बाद विमीय सूत्र निकालेंगे। विमीय सूत्र तभी बनेगा जब प्रतिरोध का विमीय सूत्र निकालते आता होगा, और आपने पढ़ा होगा बच्चों अच्छे तरीके से। रो इक्वल हमने कहा आर ए अपान एल, ठीक है। देखो बच्चों, आर का मात्रक है ओम, ठीक, और क्षेत्रफल का सेंटीमीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर या मीटर स्क्वायर कर सकते हो, ठीक है। इसका सेंटीमीटर, तो एक सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट गया, तो ohm centimetre, ohm centimetre, centimetre के जगह यदि मीटर से मापेंगे तो ओम मीटर भी आ जाएगा। क्या हो जाएगा? ओम मीटर। किसी को कोई दिक्कत? ओम मीटर हो गया बच्चों, ठीक है, ओम सेंटीमीटर या ओम मीटर। ओके, विमीय सूत्र आप आसानी से निकालोगे। विमीय सूत्र कैसे निकालेंगे देखिएगा। विमीय सूत्र, विमीय सूत्र के लिए आपसे प्रतिरोध का आना चाहिए। प्रतिरोध का नहीं बनना तो एम एक, एल दो, टी तीन, फिर ये दो, ठीक है, ये आपका हो गया, ठीक है। लंबाई का आपका एल हो जाएगा और क्षेत्रफल ए का हो जाएगा, क्षेत्रफल एल का स्क्वायर हो जाएगा। एक एल से एल कैंसिल, तो कितना होगा बच्चों, एम एल स्क्वायर था, एक एल आ जाएगा तो एल तीन हो जाएगा, ये माइनस तीन, एक पावर माइनस दो। बताओ भाई किससे विमीय सूत्र नहीं बनेगा? यदि आपसे प्रतिरोध का विमीय सूत्र बन रहा है, क्षेत्रफल का तो लंबाई स्क्वायर हो जाएगा, एल का स्क्वायर, तो इसमें कुछ है नहीं भाई, ये लंबाई का एल तो एक एल से एल कैंसिल, एक एल यहाँ दो था तो एक और हो गया, तीन हो गया। बताओ बन जाएगा ना, कोई दिक्कत तो नहीं बच्चों। इसकी निर्भरता भी आपके सिलेबस में दो है, तो हम बात कर लेंगे निर्भरता के बारे में। तो चूंकि सबसे पहले तो निर्भरता को ज्ञात करने के लिए ये चीज आपको रो बराबर होता है आर ए अपान एल, ठीक। आर का फार्मूला कोई बता सकता है? आर का फार्मूला बच्चों, आर का फार्मूला ये होता है M L N E square A tau, ठीक है, आर का है, और ए अपान एल, तो ए से ए कैंसिल, एल से एल कैंसिल। किसी किसी बुक में ये दो भी लिखा मिल जाएगा, जिससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, हमने तो दो ही करके बताया था, तो आप लोग परेशान मत होना। तो बचेगा कितना, यदि हम करें टू एम और आपका बचेगा एन बचेगा, ई स्क्वायर टाउ बचेगा। ये रो, तो रो जो है बच्चों द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, ये इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर, जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है ना उसकी संख्या पर निर्भर करता है। तो मुक्त इलेक्ट्रॉन के व्युत्क्रम और जो आपका एक टाउ है, है ना, ये टाउ है, ये टाउ के भी व्युत्क्रम होता है, ठीक है, इन दो चीजों पर निर्भर करता है।
अब आप कहोगे इसकी निर्भरता कैसे समझेंगे सर? देखो ये दो चीज इसलिए मैं बता रहा हूं, ये जो एन है बच्चों प्रति इकाई आयतन पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। यदि मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा हो गया तो जो आपका विशिष्ट प्रतिरोध है, जो आपका प्रतिरोधकता है, देखो ना जरा, एन का मान अधिक होने पर विशिष्ट प्रतिरोध कम होगा, व्युत्क्रम है ना, व्युत्क्रम है। तो जो पहला जो प्रभावित करने वाले मतलब इसकी निर्भरता है तो आपका है पदार्थ की प्रकृति, पदार्थ की प्रकृति। अब प्रकृति ऐसा क्यों लिखा जाता है? क्योंकि बच्चों प्रकृति का मतलब यह होता है कि किसी भी पदार्थ पर मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या यदि अधिक है, इकाई आयतन पर मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या यदि अधिक है तो विशिष्ट प्रतिरोध का मान कम हो जाता है। यानी किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता उसके पदार्थ के एकांक आयतन में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है, किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता जो है इकाई आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉन की जो संख्या है उसके व्युत्क्रमानुपाती, यदि मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक है, पदार्थ की प्रकृति, भाई पदार्थ की प्रकृति का मतलब पदार्थ में कितना मुक्त इलेक्ट्रॉन है, यदि मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक हो गई तो विशिष्ट प्रतिरोध कम हो जाता है। टाउ एक आपका विश्रांति काल होता है, लेकिन इसके लिए हम लिखते हैं ताप, पदार्थ का ताप, पदार्थ का ताप। अब ताप का किस प्रकार से रिलेशन है, देखो तापमान बढ़ाते हैं तो विश्रांति काल कम हो जाता है, टाउ का मान तापमान से कम होता है। ठीक है, टाउ का मान क्या होता है, कम होता है, और टाउ का मान कम होने से विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ जाता है। ठीक है, यानी ताप हमने बढ़ाया, जैसे ही ताप देंगे बच्चों, ताप देंगे, ताप देंगे, वो टाउ के व्युत्क्रम होता है। टाउ क्या है बताओ जरा, इलेक्ट्रॉनों के टक्कर के बीच का समय है, लेकिन जैसे ही तापमान बढ़ाएंगे तो समय कम होता जाएगा, इलेक्ट्रॉन उतना और गति करते जाएगा। नहीं समझ में आया? इलेक्ट्रॉन एक बार यहां टकराया धन से, फिर एक बार यहां टकराया, ठीक है, एक बार यहां टकराया, टकराने का इनके बीच जो औसत समय है वो विश्रांति काल कहलाता है। क्या कहलाता है? विश्रांति काल। जैसे तापमान बढ़ाते हैं तो इसका मान कम होता जाता है, क्योंकि ज्यादा गति करते हैं। जब ज्यादा गति करते हैं, देखो ये फैक्ट की चीजें हैं, जो बारीकी से नहीं समझेगा वो कभी नहीं समझ पाएगा। मैं ये कह रहा हूं तापमान बढ़ाऊंगा तो जल्दी जल्दी गति करेंगे, जल्दी टक्कर होगा तो बीच का समय कम होगा। जब समय कम हो जाएगा बच्चों तो विश्रांति काल का मान कम हो जाएगा, तो विशिष्ट प्रतिरोध प्रतिरोधकता का मान बढ़ जाता है। तो इस प्रकार से दो प्रभावित करने वाले कारक हैं। चलते चलते मैं इसलिए बता देता हूं ताकि आपके सिलेबस में हो तो कहोगे सर ये आपने पढ़ाया ही नहीं है। यदि हम बता दें ताप बढ़ाएंगे तो विशिष्ट प्रतिरोध का मान क्या हो जाता है, विशिष्ट प्रतिरोध का मान बढ़ जाता है ताप बढ़ाने से, क्योंकि विश्रांति काल का मान कम होता है। ताप बढ़ाने से विश्रांति काल का मान कम होता है। पहले बताया ना, ताप बढ़ाने से विश्रांति काल का मान कम होगा, प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ जाएगा। सिंपल है। ऐसे ही मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक होगी तो विशिष्ट प्रतिरोध का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। दोनों क्लियर कर दिया, उम्मीद करता हूं आपसे क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर कर दें। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।